अब की बार ट्रम्प सरकार तो वहीं ट्रम्प ने कहा कि भारत के साथ मिलकर इस्लामिक आतंकवाद से लड़ेंगे इस मौके पर पियम मोदी ने अमेरिकी राश्टरपती डोनेल टरम्प को सो परिवार भारत आने का नियोता दिया पियम मोदी ने पाकिस्तान का नाम लिये बगएर जमकर कोसा पियम मोदी ने कहा कि कुछ लोग हैं जो और शांती चाहते हैं आतंग को पालते पोस्ते हैं उनकी पहचान पूरी दुनिया अच्छी तरह से जानती है बारत अपने यहाँ जो कर रहा है उससे कुछ ऐसे लोगों को भी दिक्कत हो रही है जिन से खूद अपना देश समल नहीं रहा है इन लोगों ने बारत के प्रती नफरत को ही अपनी राजनीती का केंद्र बना दिया है यह वो लोग है जो अश्रानती चाहते हैं आतंग के समर्थक है आतंग को पालते पोस्ते हैं उनकी पहचान सिरब आप नहीं पूरी दुनिया अच्छी तरह जानती है अमेरिका में 9-11 हो या मुंबई में 26-11 हो उसके साजिस करतां कहां पाए जाते हैं साथियों अब समय आ गया है कि आतंगबाद के खिलाप और आतंगबाद को बड़ावाद देने वालों के खिलाप पियम मुदी ने धारा 370 को लेकर भी भारतिय अमेरिकियों को अपनी बात कही और कहा कि भारत ने जम्मू कश्मीर से धारा 370 को भी फियर विल दे दिया है आर्टिकल 370 ने जम्मू कश्मीर और रदा के लोगों को विकास से और समान अधिकार्यों से वंचित रखाता इस थीती का लब आतंकवाद और अलगाववाद बढ़ाने वाली ताकते उठा रही थी अब भारत के समिधान ने जो अधिकार बाकी भारतियों को दिये हैं वही अधिकार जम्मू कश्मीर और रदा के लोगों को भी मिल गए है इस करक्रम के दौरान पीम मोदी ने हाउडी मोदी का कई भाशाओं में मतलब समझाया और अमेरिकी रास्टपर्टी डोनेल ट्रॉम्प के साथ पच्चास हजार लोगों को भारत के विकास की बात कही और इसलिए जब आपने पूछा है हाउडी मोदी तो मेरा तो मन कहता है उसका जवाब यही है भारत में सब अच्छा है साथ चंगासी बदाज मजामाचे अन्ता बागुंदी इल्ला चिन्ना गिरे इल्लाम सोकियाम सर्वच्छान चाल ले आए शौब खूब भालो सबू बलाची साथ्यों हमारे अमेरिक्या मित्रों को यह आस्यर हो रहा होगा कि मैंने क्या बोला है प्रेसिदेंट ट्राम्प और मेरे अमेरिकी मित्रों मैंने इतना ही कहा है एवरिधिंग इस फाइन पियम मोदी ने जब अपना संबोधन खत्म किया तो उसके बाद प्रोटोकॉल तोड़ते हुए अमेरिकी रास्त्रोपती को हाथ पकड़कर भारतिये लोगों के बीच ले गए और लोगों का अभिबादन भी किया प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल आज किया अभ्रेश बान इस दोड़्या हुई ओपन लुई प्रोटोटोटोग्टोटोटोट इस दोड़्या हुई घिरी थे फ्रस दिस दूबाल to my fellow Indians in India and around the world friends this morning we have a very special person with us he needs no introduction his name is familiar to every person on the planet his name comes up in almost every conversation in the world on global politics his every word is followed by tens of millions he was a household name and very popular even before he went on to occupy the highest office in this great country from CEO to commander in chief from boardrooms to the oval office from studios to global stage from politics to to the economy and to security he has left a deep and lasting impact everywhere today he is here with us it is my honor and privilege to welcome here in this magnificent stadium and magnificent gathering